तिलंगाना के मुख्य मंत्री ने आज उनकी पाटी के 115 उमीदवारों का नाम डेकलर किया है प्रेस्मिट में लेकिन चार विधान सबाओं के उमीदवारों का नाम उन्होंने डेकलर नहीं किया है जिसमें मेरी एक गोशामेल विधान सबा भी आती है तो मैं आज ये बताना चाहूँगा कि मुख्य मंत्री जी में दम नहीं है कि मेरी विधान सबाओं का कैंड़ेट वो डिसाइड करे क्योंकि 2018 में ये मायम आफिस जो दारू सलाम है जो कारेले मायम का वहीं से 2018 में उमीदवार डिसाइड हुआ था लेकिन 2018 के चुनाओं में हमने पच्छाड दिया यानि दूसरी बार भी विधायक चंता के आशिर्वास से जीत हासिल मैंने की है इस बार भी मेरी विधान सबाओं से उन्होंने कैंड़ेट डिकलर नहीं किया क्योंकि नेक्स्ट जो चुनाओं है मैं समस्ताओं डिसंबर में चुना हुए उमीदवार मुख्य मंत्र नहीं 2018 OAC दारुसलाम जो MIM का जो कारल है वहां से वो कैंड़ेट डिसाइड होगा और किस प्रकार से कैंड़ेट होगा इनका जो इनके तलवे चाटेगा जो इनके इशारे पे नाचेगा जैसे आप नोगोंने कहीं बार देखा होगा सुना होगा बले ही ये BRS यानि TRS ए BRS होगी ना बले ही BRS की सरकार या BRS का उमीदवार होगा इसकी स्टेरिंग हमारे हाथ में होगी तो जो कैंड़ेट होगा उसकी स्टेरिंग इनके हाथ में होगी ठीक है 2014 में जीत हासिल की है आप सबके आश्रवाद से 2018 में भी हमारी जीत हुई है 2023 का जो December में चुना होगा भारती जनता पार्टे का कैंड़ेट आपका भाई राजा सिंगी होगा और फिर से एक बार गोशा मेल की जनता के आश्रवाद से ही तीसरी बार विधायक बनूँगा क्योंकि मेरे को चिनाव लडने का उतना मन में नहीं था लेकिन जिस प्रकार से जो कीड़े मोकोड़े जो उठकर जो मुझे चैलेंज कर रहे न चलो तुमारा चैलेंज मैं एकसप करता हूँ आओ अब मैदान में आर पार के लड़ाई मैं लड़ोंगा देख लेंगे किसमे कितना दम है